तो हाथ तक नहीं उठाता भारत माता की जय पे। कैसे देखा जाए?
देखिए राजीव जी, दो तरह के लोग इन दावों पर भरोसा करते हैं और बहुत मजबूती के साथ भरोसा करते हैं। एक तो लंबी जमात है भक्त मंडली की और दूसरा गोदी मीडिया के एंकर। उन्हें तब भी भरोसा था, आज भी है और कल भी रहेगा। लेकिन इस देश की करोड़ों की आबादी, अब 85 में नहीं कहूंगा बल्कि 95% जो आबादी इस देश की है वो मोदी जी से पीछा छुड़ाना चाहती, वो मुक्ति चाहती है। और हमें तो ये लगता है कि कुछ दिनों के बाद लोग उपवास, व्रत और इस सब में वो कामना करने लगेंगे कि साहब आप जाएं तो कम से कम ये अच्छे दिन हमारे जो आपने दिए थे वो ठीक है, वो पहले वाले हमको लौटा दो। आप हालात देखिए लोगों को, महंगाई कहां पहुंच चुकी है। क्या इस महंगाई पर करोड़ों गरीब लोग सब्जी लेकर के खा सकते हैं? 5 किलो राशन तो दे दिया मोदी जी ने, और वो भी लाइन में लगा करके, उसके स्वाभिमान को, उसके सम्मान को छीन कर। क्या लोगों को रोजगार मिला? मोदी जी ने तो प्रमोशन को भी रोजगार कह करके ब्रांडिंग करवा दी, लेकिन जो करोड़ों नौजवान डिग्रीधारी और असली डिग्रीधारी, वो जो रोड पर घूम रहे हैं, कोचिंग के किनारे चक्कर लगा रहे हैं कि कहीं कुछ तो मिले, लेकिन कुछ नहीं मिल रहा है। हालात ये हैं कि थोड़े बहुत 2-4 हजार रुपए की कहीं प्राइवेट नौकरी ढूंढने के लिए लोग बेताब हैं। राजीव जी, मैं एक बार ट्रेन में सफर कर रहा था, उसमें जो लोग काम करते हैं, एक आकर के मेरे पास लिटरली रोने लगा। तो उसमें परिचय हुआ तो उसको लगा कि साहब ये लखनऊ यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर हैं तो कुछ हमारे लिए कर देंगे। एक अध्यापक की क्या हैसियत होती है, प्रोफेसर साहब जानते हैं, वो क्या कर सकता है। तो मैंने उसको कई बार समझाया कि भैया हम कुछ भी करने की स्थिति में नहीं है, लेकिन फिर भी वो रोए जा रहा था। बोला 10,000 में हमारी जिंदगी नहीं चल रही है, बच्चों को छोड़ करके हम रात को सो नहीं पाते। मोदी जी ने वहां देश को पहुंचा दिया है। तो ऐसे में इस देश के लोग, और दूसरी तरफ कोई अगर एक सवाल पैदा कर दे कोई मोदी जी पर क्वेश्चन मार्क्स लगा दे तो फिर उसके बाद उसके साथ जो होना है। तो आपने लोगों के गुस्सा को, उसकी आलोचना को अपने उस पूरे तानाशाही पूर्ण रवैये के जरिए दबा के रखा। अभी आपने बात की कि वो जो गोद लिए गए थे गांव, वो कहाँ है? राजीव जी, अब तक वो पांव पांव नहीं चल पाए हैं, वो वही है और बुरी हालत में है। एक पत्रकार ने रिपोर्ट कर दी थी बनारस के उस गांव पर जो मोदी जी ने लिया है। अब सोचिए, मोदी जी के गोद में खेलने वाले गांव का ये हाल है कि जहां पर एक मुसहर बरादरी का परिवार घास की रोटी खा रहा था। इसको रिपोर्ट करने वाले पत्रकार के खिलाफ एफआईआर होती है, उसको जेल भेज दिया जाता है। ऐसे हालातों में आपको क्या लगता है कि लोग बैठे नहीं है इसके लिए कि कब वो मई का महीना आए? मुझे लगता है कि होली दिवाली सब लोग मई में मनाने के लिए बेताब हैं। सारा बसंतोत्सव मई में ही होने वाला है। लेकिन ये हो सकता है कि मोदी जी कुछ दाएं बाएं कर रहे हों। ये जो आ रहा है अभी स्पेशल सेशन, लोग कह रहे हैं वन नेशन वन इलेक्शन में कुछ खेल होगा, चुनाव होगा कि टाला जाएगा। लेकिन मैं ये नहीं सोचता था कि मोदी जी इतने डरपोक हैं। उनके भक्तों ने तो उनको शेर कहा था, तो मुझे लगता था कि तो हिम्मत होगी, आप जो कर रहे हैं उसकी जिम्मेदारी क्यों नहीं लेना चाहते? समय पर आप पहुंचे चुनाव के मैदान में, आपके पास तो सारी मशीनरी मौजूद है। और विपक्ष केवल बीजेपी से नहीं लड़ रहा है। राहुल गांधी ने शायद कहा था कि बीजेपी के साथ तो ईडी से लेकर के और सीबीआई होते हुए चुनाव आयोग तक है। कुछ लोग तो ईवीएम पर भी सवाल खड़े कर रहे हैं। तो इतना बड़ा तंत्र के साथ मोदी जी फिर भी डरे हुए हैं, ये तो बड़ा आश्चर्य है। और मुझे लगता है कि उनके भक्तों के साथ घोर अन्याय भी। ये जो INDIA Alliance बना है उसने इन लोगों की हालत पतली कर रखी है। इसलिए वो एक पकड़ लिए हैं बयान स्टालिन का कि देखिए उन्होंने क्या बोल दिया है कि धर्म के उन्मूलन की बात कर रहे हैं, उसी पर सारा कुछ चल रहा है। लेकिन हकीकत यह है कि इस देश का जो गरीब है, दलित है, पिछड़ा है, आदिवासी है, यहां तक कि महिलाएं जो बड़ी कॉन्स्टिट्यूएंसी तैयार की थी मोदी जी ने, लेकिन वो आज सब आजिज आ चुके हैं मोदी जी के राज से। और इसीलिए वो इंतजार कर रहे हैं उस दिन का कि जब चुनाव हो तो उनको जरा अगरबत्ती दिखाई जाए, उनके चित्र पर माला वाला पहना करके और नमस्कार किया जाए। जैसे मोदी जी ने कहा था ना, जब वोट डालने चलिएगा तो सिलेंडर को जरा अगरबत्ती दिखाइएगा। मुझे लगता है कि इस बार लोग मोदी जी की फोटो को अगरबत्ती दिखा करके जाएंगे वोट डालने के लिए कि प्रभु बस हो गया, आप बस कल्याण करिए, मेरे ऊपर मुक्ति दे दीजिए, बहुत हो गया आप। ये हालत हो गए हैं राजीव जी। इसलिए मैं समझता हूं कि जो बेचैनी है, जो डर है, इसी वजह से है। देखिए, विधानसभा के चुनाव इस बार वाले वो लोकसभा चुनाव का दूसरा सेमीफाइनल है। कर्नाटक के चुनाव के समय मैंने कहा था कि कर्नाटक के चुनाव पहला सेमीफाइनल है और उसमें भारतीय जनता पार्टी को मात मिली। अब जो चुनाव है 5 राज्यों के, उसमें बीजेपी की स्थिति खराब है, कांग्रेस पार्टी का पलड़ा भारी है और अगर नतीजे भी इसी के अनुसार निकल करके आते हैं तो जाहिर तौर पर मोदी जी के लिए बहुत मुश्किलें होंगी। और इतना ही नहीं, आपने मध्य प्रदेश का जिक्र किया और सिंधिया का जिक्र किया। सिंधिया ही नहीं, उमा भारती ने भी कुछ अपनी शर्तें रखी हैं और उमा भारती लोध समाज से आती हैं। मध्य प्रदेश में बीजेपी का एक बड़ा जो वोटर है वो ओबीसी है और इसीलिए उमा भारती के एक भाई को बीजेपी ने वापस लिया जिसने ब्राह्मणों पर कुछ टिप्पणी की थी। तो बीजेपी कितना मुसीबत में है वहां पर, और तब जब कांग्रेस पार्टी में लगातार आमद चल रही है, बीजेपी से निकल निकल करके लोग आ रहे हैं। हो सकता है कि ये वो लोग हों जो बीजेपी में टिकट नहीं पाने की स्थिति में हो, लेकिन जो नैरेटिव बनता है, जो लोगों का रुझान होता है, वो जाहिर तौर पर इसे बनाने में इस तरह की गतिविधियां, इस तरह की कार्रवाइयां बहुत महत्वपूर्ण साबित होती हैं। तो मध्य प्रदेश में बैकफुट पर है भारतीय जनता पार्टी और राजस्थान में वसुंधरा राजे सिंधिया ने अमित शाह और मोदी के पैरों के नीचे से जमीन खिसका दी है। वहां के हालात भी बेहद कमजोर हैं। तो अगर ये राज्य निकल गए, और छत्तीसगढ़ में तो लगभग लोग मान के चल रहे हैं कि वहां पे बीजेपी लड़ाई में भी नहीं है, वहां तो एक तरफा जीत कांग्रेस पार्टी को मिलने जा रही है। तेलंगाना में बीजेपी कहीं है नहीं, वहां लड़ाई बीआरएस और कांग्रेस पार्टी के बीच। तो इस दूसरे सेमीफाइनल में बीजेपी का अगर यही नतीजा होता है जो अभी आसार नजर आ रहे हैं, तो निश्चित तौर पर मई में जो होने वाले लोकसभा चुनाव में, मान के चल रहा हूं, उसमें भारतीय जनता पार्टी बैकफुट पर होगी और नरेंद्र मोदी की जो ब्रांडिंग है वो उसमें हजारों करोड़ रुपया लगाने के बावजूद वो अब उजली नहीं होने जा रही।
इस देश के लोग बेहद उदार हैं, मैं पहले भी कह चुका हूं, जो दो मौके देते हैं। पिछली बार लोगों ने ये सोच करके कि शायद मोदी जी को कम समय मिला, इसलिए उन्होंने वोट किया, वो और बड़ी बहुमत के साथ उनको लेकर के आए। लेकिन मोदी जी ने क्या किया? मोदी जी काम नहीं करते। वो वन नेशन वन इलेक्शन वाला जो शिगुफा है, अरे साहब आप कभी तो काम किया करिए, आप प्रधानमंत्री हैं, आपका काम पार्टी का प्रचार करना नहीं है, आप प्रचार मंत्री नहीं है, आप पार्टी पूरी है, अध्यक्ष हैं वहां, लेकिन बीजेपी इस समय नरेंद्र मोदी मय हो चुकी है। तो मोदी जी ही सब कुछ करेंगे, मोदी जी ही चुनाव जिताएंगे, एक अकेला सब पर भारी है, वो दरअसल इस समय बीजेपी पर ही बोझ बन गए हैं। इसीलिए बीजेपी के तमाम छत्रप और आरएसएस के लोग भी अब उनसे अपना पीछा छुड़ाने के लिए बेताब नजर आ रहे हैं। गडकरी जी ने जो किया, नमस्कार तक नहीं स्वीकार की, तो ये एक ही व्यक्ति नहीं है। सुब्रमण्यम स्वामी ने क्या हमला किया था मोदी जी पर। आसार कुछ ऐसे हैं कि जिससे मोदी जी के सितारे गर्दिश में नजर आ रहे हैं और एक नया सितारा इस देश में उभरते हुए नजर आ रहा है, जो लोगों के दिलों का, लोगों की आंखों का तारा बना हुआ है इस समय। जी राजीव जी।
एक उभरता हुआ सितारा, उस सितारा का नाम है राहुल गांधी, जिसकी बात कह रहे थे यहाँ प्रोफेसर रविकांत जी। और राहुल गांधी लोगों के आंखों का तारा इसलिए भी क्योंकि लोग तो दूर पे।